हेलो my dear students, आपका पुनः आज के इस नए वीडियो में स्वागत है। कई छात्र रासायनिक सूत्र बनाते नहीं बनता है, उन्हें रासायनिक सूत्र बनाने की ट्रिक पता नहीं रहती है कि रासायनिक सूत्र किस प्रकार से बनाया जाता है। यदि आप भी कक्षा नौवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक की कोई भी कक्षा में पढ़ते हो, यदि आपका क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पीसीएम या फिर पीसीबी सब्जेक्ट है तो आप भी इस वीडियो को देख सकते हैं। मैं आपको आज के इस वीडियो में रासायनिक सूत्र बनाने की ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जैसे कि आप मात्र पाँच सेकंड में रासायनिक सूत्र निकालना सीख जाओगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और रासायनिक सूत्र आपको बेसिक लेवल पर बहुत काम पड़ता है, आपको नाम से रासायनिक सूत्र बनाते आना चाहिए, तभी आपको आगे की केमिस्ट्री भी बन जाएगी। तो देखिए मैंने आपके देखिए यहाँ पर दो कॉलम बना दिया हूँ, दो चार्ट बना दिया हूँ। एक तरफ देखिए मैंने यहाँ पर इन यौगिकों को लिखा है और दूसरी तरफ मैंने इन यौगिक को लिखा है। तो देखिए इधर वाले पॉजिटिव चार्ज वाले यौगिक है और इधर वाले नेगेटिव चार्ज वाले आयन है। तो देखिए कुल मैंने आपको तीस यौगिक दिया हूँ या फिर तत्व दिया हूँ। इन यदि आप तीस तत्व को याद कर लेते हो तो मैं आपको गारंटी देता हूँ आप दो सौ पच्चीस रासायनिक सूत्र आसानी से बना सकते हो। केवल आपको इनमें जो यौगिक है उनके आपको चार्ज को याद करना, जैसे कि स्टेनस है, स्टेनस में प्लस वन चार्ज होता है, स्टेनस में प्लस टू पॉजिटिव चार्ज होता है, हाइड्रोजन में प्लस पॉजिटिव चार्ज होता है। इस प्रकार से आपको याद कर लेना है। यदि आप इनको याद कर लेते हो तो आप दो सौ पच्चीस रासायनिक सूत्र किस किस भी प्रकार से बना सकते हो। यदि आपको कहीं से पूछा जाए तो आप आसानी से बना सकते हो। चलिए अब आपको बनाना कैसे है चलिए मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको इन चार्ट को याद कर लेना है, आपको ये मैं बता दे रहा हूँ। देखिए जैसे कि हम देखते हैं, जैसे कि हम बनाते हैं किसका, स्टेनस फ्लोराइड का। तो देखिए हम चलिए किसी भी चार्ट में से कोई भी तत्व को उठाकर देखते हैं और बनाकर देखते हैं। जैसे कि मान चलिए हम लेते हैं हाइड्रोजन, है ना, हाइड्रोजन लेते हैं हम प्लस, चलिए हम बना के देखते हैं हाइड्रोक्साइड के साथ, है ना। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली से करना ही है। सारे मैं आपको उदाहरण कराऊंगा, महत्वपूर्ण उदाहरण भी कराऊंगा, सारे एग्जाम्पल मैं आपको कराऊंगा, कम से कम बीस से पच्चीस में आपको उदाहरण कराऊंगा ताकि आपको पूरा समझ में आ जाए, आपको पूरा रट जाए। काफ़ी इजी ट्रिक है। आपको करना क्या है, ओ एच माइनस में जो चार्ज है इसका चार्ज को आपको इधर लेकर आना है और जो हाइड्रोजन में जो चार्ज है आपको इसके चार्ज को इधर लेकर आना है। एक प्रकार से हम तिर्यक चार्ज भी इसे कह सकते हैं। तो देखिए करना क्या है आपको, देखिए सबसे पहले हमने लिखे H, इसके चार्ज को आपने इधर लेके आए, कितना चार्ज है इस पर, वन नेगेटिव चार्ज है तो वन को हम लिखते नहीं हैं। अब हमने लिखे हैं ओ एच, अब इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है तो इसमें क्या है, वन पॉजिटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं है, तो क्या बन गया, एच ओ एच बन गया। तो हम इसे कह कह सकते हैं, हम इसे कह सकते हैं एच से क्या बना हाइड्रोजन, आप चार्ट में देखकर मिलान करते जाइए। और ओ OH क्या है, हाइड्रोक्साइड, तो इसका नाम क्या होगा, हाइड्रोजन हाइड्रोक्साइड। इस प्रकार से काफ़ी सिंपल ट्रिक है। अब चलिए हम एक और लेकर देखते हैं। हम मान के चलिए N A, N A plus लेते हैं, बोले तो सोडियम लेते हैं, सोडियम, और हम ले लेते हैं सल्फेट ले लेते हैं, है ना, S O four two negative charge. चलिए अब हम इसको रासायनिक सूत्र बनाकर देखते हैं। इसमें भी आपको सिंपल से वही करना है, इसके चार्ज को इधर लेकर आना है और इसके चार्ज को इधर लेकर आना है। हम सबसे पहले हम देखते हैं एन ए लिखते हैं हम, इसके चार्ज को हमने इधर लेके आए तो इसमें कितना है, टू निगेटिव चार्ज है, तो हमने लिख दिए टू, कितना होगा एन ए टू। अब हम लिखेंगे एस ओ फोर। आप चाहे तो कोष्टक भी लगा सकते ताकि आपको किसी प्रकार की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। इसमें देखिए वन पॉजिटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं है, तो कितना सूत्र आ गया N A two S O four. नाम क्या हो जाएगा, एन ए बोले तो सोडियम और S O four two minus बोले तो सल्फेट, तो इसका नाम क्या होगा, सोडियम सल्फेट। इस प्रकार से आपको सोल्व करना है, इस प्रकार से आपको रासायनिक सूत्र बनाते आना चाहिए। चलिए अब हम एक और देखते हैं। हम मान के चलिए क्यूप्रस या फिर कॉपर, क्यूप्रस को हम कॉपर भी कह सकते हैं। चलिए हम कॉपर को उठाते हैं, कितना है सी यू के ऊपर वन पॉजिटिव चार्ज प्लस। चलिए अब हम इसके साथ क्रिया कराते हैं किसकी, ओ टू माइनस की। तो देखिए इसमें भी आपको सिंपल करना ही है, इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है और इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम लिखेंगे सी यू, इसके चार्ज को हमने इधर लेके आया है, इसमें कितना चार्ज है, टू नेगेटिव चार्ज है, तो टू को हमने इधर लेके आ गया है, क्या होगा सी यू टू. अब हम लिखेंगे ओ, इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना, तो हम वन को लिखते नहीं है तो ये बेसा का बेसा ही रहेगा। तो कित-, क्या हो गया सी यू टू ओ, अर्थात नाम क्या हो जाएगा इसका, देखिए सी यू बोले तो कॉपर और ये बोले तो ऑक्साइड, तो क्या नाम हो गया कॉपर ऑक्साइड हो गया। इधर वाले पूरे पॉजिटिव चार्ज वाले यौगिक है और इधर नेगेटिव चार्ज वाले आयन है। पंद्रह इधर है, पंद्रह इधर है, आप टोटल तीस कर लेंगे तो आपको इजीली दो सौ पच्चीस रासायनिक सूत्र आसानी से बनाते बन जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट किसी को भी उदाहरण उठाकर देखते हैं। चलिए अब हम जिंक को उठाकर देखते हैं। तो देखिए हमने लिया जिंक, जिंक के ऊपर कितना है, टू पॉजिटिव चार्ज है, प्लस चलिए अब हम सल्फाइड को लेकर देख लेते हैं, कितना है, H two one negative charge है। इसमें भी आपको सिंपली से करना ही है, इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है और इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है। तो देखिए सबसे पहले हमने लिखा जिंक, इसमें वन नेगेटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं हैं। अब हमने लिखा एच टू, आप चाहे तो कोष्टक लगा सकते हैं, और इस पर कितना चार्ज है, टू पॉजिटिव चार्ज है, तो हमने टू को इधर लिखना पड़ेगा। इसकी वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई। तो हम इसे ऐसा भी लिख सकते हैं जेड एन एस फोर। तो नाम क्या हो जाएगा इसका, देखिए नाम क्या हो जाएगा इसका, जिंक जिंक, और देखिए क्या हो जाएगा नाम, जिंक सल्फाइड इसका नाम हो जाएगा। अब आपको नाम से भी बनाते आना चाहिए, है ना। ये हो सकता है आपको जिंक सल्फाइड का रासायनिक सूत्र बनाने को दे दे तो आपको जिंक का भी याद रहना चाहिए। जैसे कि मैं आपको बनाकर दिखाता हूँ, जैसे कि आपको कहा जाए लिथियम ब्रोमाइड का रासायनिक सूत्र बनाकर दिखाइए, काफ़ी इजी ट्रिक बता रहा हूँ मैं ना, लिथियम ब्रोमाइड का रासायनिक सूत्र बनाकर दिखाइए। चलिए अब हम इसका रासायनिक सूत्र बनाते हैं, है ना। क्या है, लिथियम ब्रोमाइड। तो देखिए क्या है, एल आई के ऊपर प्लस पॉजिटिव चार्ज और ब्रोमाइड के ऊपर कितना है, वन नेगेटिव चार्ज है। सिंपली से आपको इसमें करना क्या है, वही करना है, इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ। तो देखिए क्या कैसा होगा ये, हमने लिखा एल आई, इसके ऊपर वन नेगेटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं है, और फिर हमने लिखा बी आर, इसके ऊपर वन पॉजिटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं है, तो नाम क्या होगा, लिथियम ब्रोमाइड। चलिए अब हम और एग्जाम्पल करके देखते हैं। चलिए अब हम कैल्शियम लेकर देखते हैं, है ना, कैल्शियम लेकर हम देखते हैं। तो देखिएगा जनाब, ध्यानपूर्वक समझिएगा, कैल्शियम, कैल्शियम ऑक्साइड का देखते हैं। तो देखिए कैल्शियम क्या है, सी के ऊपर टू पॉजिटिव चार्ज और ऑक्साइड के ऊपर टू नेगेटिव चार्ज। तो देखिएगा इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ, तो देखिए क्या होगा, है ना। तो देखिएगा सी ए लिख दिया हमने, इसके ऊपर टू चार्ज है तो हमने इधर लिख दिए सी ओ टू और ओ लिखे, फिर हमने इसके ऊपर भी टू चार्ज है तो हमने लिख दिए टू। अब यहाँ पर एक और नियम लागू होता है, यदि यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है तो ये कैंसिल हो जाएगा। यदि इधर भी माइनस दो रहता है, इधर भी माइनस दो रहता तो ये भी कैंसिल हो जाता। अर्थात बराबर पॉजिटिव चार्ज और बराबर नेगेटिव चार्ज वाले नंबर जो है वे कैंसिल हो जाएंगे। तो ये कैंसिल हो गए तो क्या आ जाएगा, सी ए ओ आ जाएगा, और नाम क्या हो जाएगा, नाम हो जाएगा क्या, कैल्शियम ऑक्साइड। तो इस प्रकार से आपको यार नियम भी याद रखना है। चलिए अब हम और बनाकर देखते हैं, है ना। जैसे कि मान चलिए हम लेते हैं फेरस लेते हैं, है ना, फेरस लेते हैं हम, क्या है, फेरस लेते हैं और सल्फाइड लेते हैं, है ना। तो क्या है, एफ ई टू प्लस और सल्फाइड एच टू के ऊपर वन नेगेटिव चार्ज, इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ। तो देखिए क्या होगा जनाब, एफ ई लिखा हमने, इसके ऊपर वन नेगेटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं हैं। फिर लिखा हमने एच टू, इसको आप कोष्ठक में लगा दिए ताकि आपको सहूलियत हो, और इसके ऊपर दो चार्ज है तो हम इस लिख देंगे दो। तो इस प्रकार से ये ऐसा भी हो सकता है एफ ई एफ ई एस, है ना, ये सेपरेट किसका है, एस का है, है ना, ट्वाइस जो है वे सेपरेट एच टू का है, तो इसका हम गुणा भी कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा दो दूनी चार, तो एस फोर, अर्थात नाम क्या हो जाएगा, एफ ई से बोले तो फेरस फेरस सल्फाइड, नाम हो जाएगा फेरस सल्फाइड। इस प्रकार से आपको सोल्व करते चलना है। चलिए अब हम एक और उदाहरण देखते हैं। नेक्स्ट उदाहरण देखते हैं। चलिए अब हम लेड को देख, लेकर देखते हैं। लेड क्या है, लेड फास्फेट को लेकर हम देखते हैं। तो देखिए बोले तो पी वी टू प्लस और फास्फेट बोले तो पी ओ फोर के ऊपर थ्री नेगेटिव चार्ज। सिंपली से इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ, तो देखिए कि क्या होगा, पी वी पी वी इसके ऊपर थ्री नेगेटिव चार्ज है तो इधर क्या आएगा, थ्री आ जाएगा। और फिर हमने लिखा है पी एफ फोर, इसको आप कोष्टक में भी लिख सकते हैं। इसके ऊपर टू चार्ज है तो हम इस लिख सकते हैं टू आइस, अर्थात P B three P O four का होल टू आइस। और नाम मैंने आपको बताया था लेड फास्फेट, है ना, आपको नाम से भी पूछा जा सकता है। चलिए अब हम एक और उदाहरण देखते हैं। तो देखिएगा छात्रों, मैंने आपके लिए विविध उदाहरण लेकर आ गया हूँ। हम इन विविध उदाहरण को सोल्व करने वाले हैं। तो देखिए मैं आपके लिए नाम से रासायनिक सूत्र कैसे बनाएंगे इस पर भी चर्चा कर रहा हूँ। तो देखिए मैंने जैसे आपको बताया, सबसे पहले हम लेते हैं मैग्नीशियम कार्बोनेट। तो देखिए मैग्नीशियम का क्या होगा, एम जी के ऊपर टू पॉजिटिव चार्ज और सी ओ थ्री के ऊपर टू नेगेटिव चार्ज। चलिए अब हम इसको सोल्व करते हैं। और मैंने आपको बताया कि आपको उन दोनों चार्ट को याद कर लेना है ताकि आपको सब ये बनाते बन रहा है। हो सकता है आपको परीक्षा में ऐसा ही पूछ ले मैग्नीशियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र बनाइए, तो आपको पता होना चाहिए कि मैग्नीशियम पर कितने चार्ज होता है और कार्बोनेट पर कितना चार्ज होता है। जैसे कि मैग्नीशियम पर टू पॉजिटिव चार्ज होता है और कार्बोनेट पर टू नेगेटिव चार्ज होता है। आपको ये बनाते बनना चाहिए। तो देखिए सिंपली से करना क्या है, इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ। तो देखिए क्या हो जाएगा, सबसे पहले हमने लिखी एम जी, इसके ऊपर टू नेगेटिव चार्ज है तो हमने इसको लिख दिए टू सी ओ थ्री, इसके ऊपर देखिए टू चार्ज है तो हमने इसको लिख दिए टू। जैसे कि मैंने आपको बताया दो बराबर पॉजिटिव हो दो बराबर नेगेटिव हो तो हम उससे कट जाता है, भाई कैंसिल हो जाता है। तो कितना जाएगा एम जी सी ओ थ्री। तो इस प्रकार से आपको सोल्व करना है, नाम क्या हो जाएगा मैग्नीशियम कार्बोनेट हो जाएगा। इसके बाद देखिएगा सिल्वर ब्रोमाइड, सिंपली करना क्या है, इसका चार्ज को इधर लेके आओ और इसका चार्ज को इधर लेके आओ। तो देखिएगा ए जी वन नेगेटिव चार्ज है, वन को हम लिखते नहीं हैं। फिर हमने लिखा बी आर, इसके ऊपर टू पॉजिटिव चार्ज तो कितना आएगा ए जी बी आर टू, अर्थात सिल्वर ब्रोमाइड। देखिएगा हाइड्रोजन सल्फाइड, इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है और इसके चार्ज को आपको इधर लेके आना है। तो देखिएगा हमने लिखा एच, इसके ऊपर वन नेगेटिव चार्ज है, वन को हम लिखते नहीं है, चाहे तो आप लिख भी सकते हैं, कोष्टक भी लगा सकते हैं। इसके बाद हमने लिखा एच टू, इस पर भी आप कोष्टक लगा सकते हैं। इस पर वन पॉजिटिव चार्ज हो तो हम वन को लिख देते हैं, वन को वैसे नहीं लिखा जाता तो आंसर कितना आएगा, एच एस टू, यही इसका रासायनिक सूत्र होगा। नेक्स्ट उदाहरण हम देखते हैं क्या है, aluminium nitrate. Aluminium A L के ऊपर थ्री पॉजिटिव चार्ज और एन ओ थ्री के ऊपर वन नेगेटिव चार्ज। इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ। तो देखिएगा ए एल, इसके ऊपर वन नेगेटिव चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं है, चाहे तो आप लिख भी सकते हैं। फिर हम एन ओ थ्री को कोष्टक में लिख देते हैं। इसके ऊपर थ्री चार्ज है तो हम इसको ऐसा थ्री भी लिख सकते हैं। बस यही आपका रासायनिक सूत्र हो जाएगा। चाहे तो आप थ्री का थ्री से गुणा भी कर सकते हैं तो क्या आएगा, L A L N O nine हो जाएगा। चाहे तो आप इसको इतना भी छोड़ सकते हैं। अब देखिए हमने लिया है अमोनियम बाइकार्बोनेट। आपको नाम आना चाहिए, आपको ये पता रहना चाहिए कि इसके ऊपर कितना चार्ज है और उसके ऊपर कितना चार्ज है। इसके लिए आपको चार्ट को याद करना पड़ेगा, चार्ट का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखिएगा इसके चार्ज को हमने इधर लेके आया और इसके चार्ज को हमने इधर लेके आया। तो देखिएगा सबसे पहले हमने लिखा एन एच फोर और वन चार्ज हम वन को लिखते नहीं हैं। फिर हमने लिखा एच सी ओ थ्री, चाहे तो आप इस पर कोष्टक भी लगा सकते हैं, है ना। यौगिक का हम रासायनिक सूत्र बना रहे हैं तो देखिएगा इस पर वन चार्ज है तो हम वन को लिखते नहीं, तो ये इसका रासायनिक सूत्र हो जाएगा। आखिरी हम उदाहरण देख लेते हैं किसका, पोटेशियम आयोडाइड का। तो देखिए पोटेशियम क्या है, के के ऊपर वन प्लस पॉजिटिव चार्ज और आयोडाइड के ऊपर वन नेगेटिव चार्ज। सिंपल से इसके चार्ज को इधर लेके आओ और इसके चार्ज को इधर लेके आओ। तो देखिएगा के वन नेगेटिव चार्ज हम वन को लिखते नहीं है और आई वन पॉजिटिव चार्ज हम वन को लिखते नहीं, तो क्या आएगा के आई, बोले तो पोटेशियम आयोडाइड। तो इस प्रकार से मैंने आपको सारा बता दिया हूँ कि आपको किस प्रकार से रासायनिक सूत्रों को बनाना है। आपको सिंपली से इन दो चार्ट को याद कर लेना है, है ना। सिंपली से इन दो चार्ट को आपको याद कर लेना है, बाकी आपको बनाते बन जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, फिर इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं, चाहे तो आप हमारे Telegram चैनल पर ज्वाइन होकर इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा और आगे से आपको रासायनिक सूत्र आसानी से बनाते बन जाएगा। परीक्षा में आपको किसी प्रकार का रासायनिक सूत्र बनाने का जाएगा, आपसे बन जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।